हेलो दोस्तों, मैं सुरजीत आ चुका हूँ एक नया वीडियो लेकर आपसे बात करने के लिए। आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है एक स्टॉक को लेकर हम बात करेंगे। तो उस स्टॉक का नाम है अमर राजा बैटरी। तो यहाँ पे मेरा निफ्टी का चार्ट ओपन किया हुआ है, तो मैं अमर राजा बैटरी का चार्ट ओपन कर लेता हूँ, तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। अमर राजा बैटरी का चार्ट मैं ऑलरेडी थोड़ा ड्रॉ करके रखा हूँ, ऑलरेडी मैं थोड़ा ड्रॉ करके रखा हूँ आप लोगों को जैसे ठीक ठाक से समझाने के लिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे मतलब चार्ट ड्राइंग करूँगा तो आपको बहुत टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे देखिए, मार्केट ने एक बार, मार्केट यहाँ से एक बार पॉजिटिवनेस दिखाया, यहाँ पे आके सेलर ने एक्टिवेट होके, मतलब सेलर लोग एक्टिवेट होके मार्केट को फिर गिरा दिया। फिर गिराने के बाद यहाँ पे थोड़ा बायर लोग एक्टिवेट हुआ, फिर गया मार्केट को यहाँ पे तोड़ने के लिए, लेकिन तोड़ नहीं पाया, फिर से सेलर लोग गिरा दिया। फिर यहाँ से मार्केट ने एकदम से अच्छा खासा पॉजिटिवनेस दिखाया कि यहाँ पे आके अभी होल्ड कर रहा है। तो यहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि इस जो लेवल है, जो पहले एक बार, दो बार, आपका तीन बार ही, तीन बार यहाँ पे ट्राई कर रहा है, तो इसको ऊपर मार्केट एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनाता है या मार्केट यहाँ पे होल्ड करता है उस दिन। तो यहाँ पे अगर होल्ड करेगा या बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनाएगा तभी हम एंट्री लेंगे, मतलब हम लोग सोचेंगे कि मार्केट मतलब ब्रेकआउट दे दिया होगा तब, ठीक है, तब मतलब आपको सेलर लोगों को हिट करके बायर लोग एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग इसका टारगेट भी यहाँ पे हम रखे हैं आपका एक हज़ार साठ रुपया। तो हमका मेरा जो टारगेट है अमर राजा बैटरी को लेकर, ये मेरा पंद्रह सौ तक का व्यू है, मेरा पंद्रह सौ तक का व्यू है कि ये पंद्रह सौ तक का जा सकता है अमर राजा बैटरी। तो इसका हम फंडामेंटल भी बात करेंगे। फंडामेंटल में आपको पूरा मतलब कॉन्सेप्ट पूरा पता चल जाएगा फंडामेंटल इसका कितना स्ट्रॉन्ग है। और ये जो बैटरी मार्केट का, बैटरी मार्केट का किंग है अमर राजा बैटरी, ये आप मान के चलिए, ठीक है। तो टेक्निकल में और कुछ जानना नहीं है आपको, इस जो ये जो लेवल है इसको थोड़ा देखना पड़ेगा। और यहाँ पे वॉल्यूम भी थोड़ा ज़्यादा है तो देख पा रहे हैं, तो वॉल्यूम का साथ ब्रेकआउट देने के लिए तैयार हुआ है, मतलब अमर राजा बैटरी आपको नज़र में रखना पड़ेगा। लेकिन मेरा एक कोई बाय एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके फिर इन्वेस्टमेंट करना होगा। एक ओनली फॉर एजुकेशन पर्पस के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए इसका फंडामेंटल भी जान लेते हैं। तो अमर राजा बैटरी का हमने यहाँ पे स्किनर डॉट इन में चार्ट, मतलब इसका जो फंडामेंटल का जो भी है मैं ओपन कर चुका हूँ। आपका यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे सोलह हज़ार तीन सौ करोड़ का मार्केट कैप है, सोलह हज़ार तीन सौ करोड़ का मार्केट कैप है। पी रेशियो अच्छा खासा है, पी रेशियो भी अच्छा खासा है। और यहाँ पे हम देख लेंगे, यहाँ पे ये मार्केट का देखिए इसका मार्केट में कोई मतलब एकदम company almost debt free company है।
आपको हम यहाँ पे पूरा दिखा देते हैं। इसका क्वार्टर एंड क्वार्टर रिजल्ट भी हम दिखाएंगे और आपका year year on year result भी दिखाएंगे। देखिए यहाँ पे देखिए, ये जो सितंबर का सितंबर सितंबर का जो प्रॉफिट बना हुआ था, नीट प्रॉफिट, ये जो नीट प्रॉफिट बना हुआ था आपका 214 करोड़ का नीट प्रॉफिट बना हुआ था। अभी दिसंबर का, दिसंबर 2023 में इसने बनाया 240 करोड़ का प्रॉफिट, लेकिन इस क्वार्टर का मतलब मार्च क्वार्टर का अभी मतलब रिजल्ट अभी तक पब्लिश नहीं हुआ, तो इसीलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। और इसका क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट तो आप देख लेंगे, दे मतलब देख देख चुके हैं। अभी मैं ईयर ईयर का भी प्रॉफिट दिखा देता हूँ। यहाँ पे ईयर का भी हम प्रॉफिट देखते हैं। ईयर का, ईयर में, ईयर में देखिए सिक्स नाइन फोर करोड़ का, मतलब छः सौ चौरानबे करोड़ का प्रॉफिट बनाया था नीट प्रॉफिट आपका ये मार्च में। और अभी इस साल ऑलरेडी बना चुका है, मतलब अगले क्वार्टर तक, मतलब seven point eight four crore का, मतलब सात सौ चौरासी करोड़ का अभी प्रॉफिट बना चुका है। लेकिन अभी मार्च का प्रॉफिट आना बाकी है, तो उसको ऐड करके ये थोड़ा ज़्यादा ही होगा। तो आप अभी देख पा रहे हैं कि इसका फंडामेंटल भी बहुत स्ट्रांग है, ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट भी ग्रो कर रहा है। तो मेरे हिसाब से लग रहा है कि अभी जो, अभी का जो मैं ब्रेकआउट बताया, वो ब्रेकआउट इस मतलब प्रॉफिट को देख के लगता है कि ये ब्रेकआउट दे दिया, मतलब दे देगा इस बार। तो थोड़ा लेवल को फॉलो करिएगा। और यहाँ पे हम थोड़ा एफ I D I का एक्टिविटी देख लेते हैं। एफ I D I ने क्या किया था, एफ I D I का एक्टिविटी देखेंगे तो डी I I ने आपका ईयरली देखिए, ईयरली यहाँ पे ओपन किया हुआ है। ईयरली देखिए 9.2 परसेंट था, उसको बढ़ा के 17.91 परसेंट का बना दिया, मतलब 1791 परसेंट का बना दिया। ये आपका क्वार्टर बेसिस पे आप देख रहे हैं। तो अभी हम क्वार्टरली बेसिस से दे, देख सकते हैं। क्वार्टरली में भी, भी अच्छा खासा डी I I ने बना हुआ है। देखिए डी I I ने आपका क्वार्टर एंड क्वार्टर में देखिए सोलह पॉइंट एट वन परसेंट का था, आ, ये आपका D I I, D I I का ना, सोलह पॉइंट एट वन परसेंट का था, उसको बढ़ा के सेवनटीन पॉइंट नाइन वन का कर दिया है। तो quarter on quarter year on year पे इसका मतलब डी I I इसको इसके ऊपर होल्डिंग जो भी है मतलब बढ़ाते जा रहा है। तो इसका फंडामेंटल भी बहुत स्ट्रॉन्ग हमको दिख रहा है, तो बाइंग के भी जगह पे है। तो थोड़ा मतलब आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ पूछने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करना। ओनली फॉर ए एजुकेशन पर्पस के लिए मैं बनाता हूँ। चलिए थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।